मैं विजय हूँ और लास्ट रिहब से वीडियो बना रहा हूँ जो भी छोटे बच्चे हैं नशा कर रहे हैं आज के दिन में और कई सारे बच्चे तो जो है जो इनहेल करने की कोई चीज इस तरीके से करते जैसे डाइलूटर हो गया करेक्शन फ्लूड हो गया और पेट्रो साया हुआ है यह एक लड़का है इसके मैं चेहरा नहीं दिखाऊंगा आपको यह हमारे पास जो है पहले आज से दस साल पहले जब हम माल देवता के अंदर यह रियाब का काम किया करते थे तो तब हमारे पास आया था इसके पैर उसने से तब एक ही महने रहने रखा हमारे पास एक मैं नहीं रहा था ना शाया हाँ उस वक्त पी हमने बोला था इससे रहने दो नहीं रखा उन्होंने अपना दिमाग चलाया खैर कोई बात नहीं फिर उसके कुछ टाइम बाद जब यह रिहाबिलिटेशन सेंटर ओपन वर्टा टूथाउजन थर्टीन में तब भी यह एक बार मेरे ख्याल से यहाँ पर भी आया था अच्छा या मैं तेरे घर आया था शायद तेरे दादाजी की डैट भी थी यह आया नहीं था यह अपनी मर्जी चलाई इसने और फिर इसके घर वालों ने उसी तरीके से आया गया कर दिया बात को अब देखो दोस्तों इ थाइसी ले थी ओद रोगा देखो फ theatre ओड़ई च्राओ धार किर देखो देख दौर्ट से सबर्त करने सamedगे श्यक्राई अरट बतिकिने के अध्यशाथ नहीं द्रूब तुने पढ़ा ही नहीं करें उससे तेरा को फैदा दूनी वा अधिकारी तू बननी गया तेरा नुकसान हुआ अच्छा हो या बुरा हुआ ठीक है अब मुझे बता कि यह जो यह जो तुन नशा कर रहा है क्या क्या नशा करता था पहले बता मैं पैट्रोल का भी नशा करता पैसे अंधर से और नीचे पैरों के नीचे साilly नसे दरखी है है मैं ऐसे किसने बोला कि यह पैट्रोल की वज़े से यह जाती है यह जो पूरे शांट realised यह एंज नित गयता है सभोलन है रहे बहॉत मैं प्योले शेर कोई जैड़े सब्सक्राइब कर दोक्टर ने बोला कि तेरा पैर पैट्रोल की वज़े से खराब होगे अब तुम्हें बता कि खराब क्या हुए दिखा खराब अंदर से मास्च पेशियों में इसका हमने बेसिक डिटॉक्स कर दिया था जो कि नशेगी वज़े से डैमेज होते हैं वह सारे रीकवर कर दिया अब यह जिस दिन आया था उस दिन बिल्कुल उल्टी सीधी बाते कर रहा था वह की वी अब होस्म है 15 दिन से उपर हो गया है पैर इसका पूरा डैमेज हो गया दोसतों सब्सक्राइब कर दोस्तों कि निकलने की कुशिश कर रहा होगा सहत कुछ न कुछ शनकुछ तो ऐसा हूए होगा तो ऑवलरॉल हमेद यह समझने कि पैत्रोल के नशे की वज़ेसे इसकी हलती हो गीा आज को इसके ड़िए सकता दोस्तों कितने साल अला लड़का है मैं 24 साल गा हूँ 24 साल गा लड़का है सेवन्त क्लास पास है कितनी एज हो गई अभी 24 चौबिस साल इसकी एज है अब देखो तु मुझे एक बाद बता जो तुने नसा पत्ता गर रहा है इससे तेरा क्या फैदा हुआ इससे मेरा कोई फैदा नहीं हो इससे मेरा नुकसान ही हुए मेरे पयर बहुत जाता खराब हो रखे है अब जो तुभ इस बाद बता तू तो अभी थोड़े दिन पहले किसी और नसा-मुक्ति के अंदर में भी बंद था अग्गी सोभाई नाम मतले किसी का नसा-मुक्ति में बंद था में में तो नहीं दिन रहा हुआ वहां पे दो मेने वहाँ लेटा रात चरफाई पे तेरे पैर खराब होगे तुस्से चल नहीं जा रहा यह चल नहीं पाता भई दिवाल का सारा लेके चलता है रटा कटा बंदा है सब कुछ बढ़िया है तो मुझे बता है तो बहुत तो बहुत निकला तुने नसा दूपारे क्यों कर तो गरवालों ने तेरा करदा देना जा तेरा नसा मुक्ती में भी तेरा ट्रीटमेंट करवाएं तुझे तीन टाइम रोटी पानी बे डाले अब तो खर्चा पानी भी दें और किसलिए नसा करने के लिए तो तु इतना बढ़ा होगे तुने कमाया जू निक अभी कुछ वीलचेर उस पर बेच्चेगा दू अब खिलोने गुबारे अभी भी तेको सरम निया अभी बिलेम गेम धेल रहा दूसरों के लिए कि उन्होंने पैसे नी दिये अभी ये वता में ब्यावार खराब है वही चोरी करता तू आया ना नहीं चोरी नहीं करता कभी नी करी मैं सिर्फ बाने से पैसे मांगता था जूड़ बोलता था जूड़ बोलता था तो जो जूड़ बोलता है वह चोड़ी भी करता है हमारे को मुझ तो भाई छोटे बच्चो जितने भी बच्चे है 14 15 साल 16 17 18 19 साल 20 साल तक के बच्चे सब के लिए ये बहुत किलियर वार्नि देखो कैसे चल रहे हैं और साहरा लिए अगर साहरा नि लगा है चल नहीं पाता है चल ठीक है बैड़ जाओ गाईज ये पैट्रोल का डेमेज है सिर्फ पैट्रोल के अंदर भगवान जाने क्या कैमिकल होता हूँ तो हमने तो कभी करा नहीं पर उसकी उसको इन्हेल करने की वज़े से इस बच्चे के पैर खराब हो गए तो आप लोगों के लिए बहुत जादा मैं स्ट्रिक्टली आप लोगों को सजेशन दे रहा किस चीज का करना चाहिए कोई भी नशानी करना चाहिए अपने अच्छी जिन्द्री जी हो बिना नशेक है